बड़ों को नमश्कार, छोटों को प्यार, छोटी सी जिंदगी, आये जुड़ी विहारी क्वेस्ट, GS Research Center के साथ दो तो आज का जो यह mock test second है, पहला mock test में upload कर चुका हूँ, अभी तक अगर आपने नहीं देखा हुआ है, तो उस mock test को आप देख सकते हैं mock test test second जो है, उसका पहला question इस तरह है, इसका answer comment section में किजिएगा, last मैं आपको इसका answer में बता दूँगा second question यह आपके सामने है, इसका भी answer किजिएगा, question को ध्यान से पढ़िएगा, question important है, कई पेपरों में पूछा जा चुका है next question जो है, हिमाचल का जो जीके section है, हिस्ट्री के पार्ट से है, और question कुछ इस तरह है, अठारवी सदिवी के उत्तराद में कांगरा पर अक्रम्मन करने वाला प्रत्थम सेनानाई कौन था, option A में है, हरी सिंग नलवा, B जस्रा सिंग रामगडिया, C बंदा बहादर और D ज परों में पूछा जा चुका है, इसका सही अंसर B होगा, बोलने का मतलब है, जस्सा सिंग, रामगडिया, पहला बेखती था, जिसने अठारवी सदी के उत्तराद, अठारवी सदी का उत्तराद का मतलब है, 1750 इसवी के बाद का एरा, यह आपको अच्छे से यहाँ से और इस बेखती ने कांगड़ा के उपर 1770 इसवी के आज प्रोस में अक्रमन कर दिया था, आप देख सकते हैं, यह कुश्चन, 2008, नार्त सीलदार का जो प्री हुआ था, उसमें पूछा गया है, इसके साथ ही, यहाँ पर कुछ एक परस्नेल्टी है, जैसे जै सिंक नहिया, 2783 से लेकर 86 तक कांगड़ा किला इनके आदिन रहा, यह आपको अच्छे से याद रखना, नेक्स्ट वन जो इपॉटेंट परस्नेल्टी है, बंदा बहादौर, यह बंदा बहादौर जब गुरु गुबिन सिंग की डेथ हो जाती है, तो सिखों के जो दुश्मन थे, या सिखों के जो शत्रू थे, उनका खात्मा करने के लिए, यह हिली एरिया में क्या करता है, गुरिल्ला पधिती के माधम से, अंग्रेजों के नाक में दम करके रखता है, तो यह आपको अच्छे से याद रखना है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट कोश्टन की तर्फ, यह कोश् कौन सी नदी के तर्फ पर है, यह आलमचंत कांगरा का राजा माना जाता है, यह आलमचंत थे, यह कांगरा के राजा है, और आलमपुर उस वकट कांगरा रियास्त में पड़ता था, वरतमान में हमीरपूर डिस्टिक में यह देखने को मिलता है, तो किस नदी के आस प्रो में उसे बताना चाहूंगा ब्यास रोहतांग दर्रे से निकलती है रोहतांग दर्रे का प्राची नाम भ्रिगुतुं दर्रा है लहुल और स्पीती के बीच में यह दर्रा दिखने को मिलता है सत्रो जो है मान स्रोवर से निकलती है जो कैलास परवत के आधिन आता है हिमाचल परदेश की एक मातर ऐसी नदी है जो हिमाचल के बाहर से निकलती है और हिमल्यन रीवर है यमुना रिवर जो है आपका जो यम नोत्री या कालिंदी परबत जो है उत्राखंड में वहाँ से निकलती है हिमाजल पदेश की सबसे छोटी नदी है लंबाई के साब से ऐसा कंसिडर क्या जाता है सत्रुज की लंबाई हिमाजल पदेश में सबसे जादा है नेक्स टून जो सबसे इंपोर्टन चीज है कि जो सत्रुज एक मातर ऐसी नदी है जो जासकर को चीरते हुए हिमाचल पदेश में भी परवेश करती है ये आपको अच्छे से याद रखना है राभी जो है बड़ा बंगाल रिजन से निकलती है जो दोहलाधर परवत शेंकला के आधिन पड़ता है चमबा से बहती हुई खैरी के आसपरोस में दोहलाधर को चोड़कर जो मुक्स में प्रवेश कर जाती है यहां से इतना ही आपको क्या करना है याद रखना है और नहीं रखना है नेक्स्ट क्वेश्चन इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट ही नहीं इंट्रेस्टिंग भी है क्या है इंपोर्टेंट ही नहीं इंट्रेस्टिंग भी क्वेश्चन है क्वेश्चन कुछ इस तरह है बिलास्पूर के निमलिक्त राजाओं में से कीसे प्रजा ने उसके अत्याचारी शाषिन के कारण रियास्त छोड़ने पर बद्धे कर दिया था देख सकते हैं 2008 में कुश्चन पूछा गया था तो इसका जो सही अंसर है मेगचंद जो मेगचंद राजा थे वो एक अत्याचारी राजा हुए और इनके अत्याचार रोंग की बज़ा से वहां के जो समन्ने जनता थी उन्होंने इन्हें रियास्त छोड़ने के लिए बात देख कर दिया था आलमचंद के बारे मैं अभी बता चुका हूँ मैं इन्होंने आलमपोर शहर की स्थापना की ये देवचंद जो है बलासपुर के राजा हुए है और प्रमुख राजा रहे हैं संसार चंद आपने पढ़ा होगा कांगडा की हिस्ट्री में इनका नाम टॉप पे रखा जाता है जो ज्वाला जी की संदी हुई थी महराजा रंजीत सिंग और साथ में संसार चंद के बीच में 1809 में हुई थी यह भी आपको अच्छे से याद रखना है और ज्यादा रिटेल ना करते हुए आगे बढ़ते हैं कुश्चिन कुछ इस तरह है बिलासपुर सब स्तनंतर्ण से पूरव कहलूर रियासत की राजधानी कहां हुआ करती थी बिलासपुर स्तनंतर्ण से पूरव कहलूर रियासत की राजधानी क्या हुआ करती थी यह जो इंपॉर्टेंट कुश्चन है आपको अच्छे से याद रखना है इसका सही अंसर सुनाहनी दीपचन का नाम आता है जो ने बिलासपुर शेर की स्तापना की और बीर्चन ने बिलासपुर रियासत की स्तापना की थी पुराना नाम कहलूर इसका पुराना नाम है ब्यासपुर भी बिलासपुर को कहा जाता है सतलुज के आजपुर में बसने वाला जीला है ये हिमाचल पदेश का एक मातर ऐसी रियासत जब हिमाचल पदेश का गठन हो रहा था तो इसने अपने आपको स्वंतंतर रखने की ठान ली थी अंतिम राजा अनंचन था ये भी आपको अच्छे से याद रखना है उसके बाद बहादुर पूर एक कीला है जो बिलासपुर में देखने को मिलता है ये आपको अच्छे से याद रखना है आगे नेक्स टॉन चलिए बच्छेटू, फतेवर और नहरगड किले किस जिले में है तो ये सारे के सारे किले जो है ये बिलासपुर में है आपको अच्छे से याद रखना है कि जो ये किले हैं किस जिले में स्थित है क्योंकि ये सारे के सारे किले जो है important है क्या है ये सारे के सारे के लिए important है आगे question है चम्बा के राजा उदे सिंग को गुलेर के किस राजा का अभिवावक बनाया गया चम्बा के राजा उदे सिंग को गुलेर के किस राजा का अभिवावक बनाया गया था तो ये जो गुलेर का राजा दलीप सिंग था उनका अविभावक बनाया गया था शिखों के बरती हुई शक्ति के बावजूद ऐसा स्टेप उठाया गया था उद्य सिंग जो है काफी इंपोर्टेंट है इनके टाइम में चितरकला का विकास हुआ साथ में माना जाता है कि इन्होंने नाई की एक लड़की थी उससे प्रेम विवाग किया था ऐसा चमबा की हिस्ट्री में लिखा हुआ है चमबा की अगर बात करें चमबा शेहर की स्थापना साहिल वर्मन ने की साहिल वर्मन चंबा को चंबा नाम दिया अपनी बेटी चंपावदी की नाम पर चकली सिक्का चलाया एक साथ में इससे पहले ब्रहुपूर इसका पुराना नाम हुआ करता था और मेरु बर्मन ने ब्रहुपूर को चंबा रियासत की राज़दानी बनाया था सूई मिला, मिंजर मिला मनिमेश यात्रा छड़ी यात्रा यहां के प्रमुक उत्सव है साथ में गुरेई यहां का एक लोग नित्य है और साथ में लोग गाने गुरेई यह आपको अच्छे से याद रखना है रावी नदी के आसप्रोस में यह प्यारा सा बसा हुआ चंबा डिस्टिक है हिमाचल प्रेश का जब गठन हुआ तो चंबा सबसे पुराना डिस्टिक था यह पुराने हिमाचल में कंसिडर किया जाता है आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चिन जो है उसकी तर्फ भाव सिंग मुरीद खां जिसने 1686 इस्वी में इसलाम धर्म अपनाया किस रियासत का शाशक था तो यह नूरपूर रियासत का शाशक था और एंग जेव के समकाली नहीं यूँकि डेट लिखी हुई है उनके प्रभाव से इस विक्ती ने इसलाम धर्म को अपना लिया था नूरपूर का पुरारा नाम धमेडी धर्मगिरी यहां के जो मूल निवासी है वो पठानियां उनको कहा जाता है इनका सबंध पांड़ों से जोड़ा जाता है और कई बार कुछ एक दंद कता है परमपराय हैं जो पठानियां को नाग के वंशेज भी मानती है यह भी आपको अच्छे से याद रखना है एहनूर का मैं आपको बिवणन कर चुका हूँ गुलेर एक रियासर थी हरी सिंग ने इसकी स्तापना की कांगरा में पढ़ती थी और बनेर निउगल और बान गंगा के संगम पर यह गुलेर जो रियासर थी वो पसी हुई थी वरतमान में यह गुलेर गाउन के नाम से जाने जाती है आगे चलते हैं नेक्स्ट कुश्चिन की तर्फ कुश्चिन इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट ही नहीं इंट्रेस्टिंग भी है कुलू जिले में मलाना गाउन किसके लिए माना जाता है बिशिप क्या सबसे प्राचिंतम लोक्षाईयों में से एक है जिसमें 500 परिवार है इसका सही अंसर जो है घर है उप्रोग सारे के सारे सही है इस सारे के सारे जितने भी फैक्ट है आपके आने वले पेपर के लिए इंपोर्टेंट है दूसरी बात क्या है कि यहां पर जो लोग रहते हैं उन्हें सिकंदर के वन्षज माना जाता है सिकंदर के वन्षज सिकंत्र युनान की शाषिक है युनानी है ये और एक बौध की शाखा जिसे बजरिया जो तंत्रिक बिद्या में बिश्वाश करती है यहाँ पर देखने को मिलती है जमालू और गेफांग आपस में भाई भाई है गेफांग लौल स्पीती का देवता है लौल स्पीती की सबसे उची चोटी भी है और माना जाता है पहले रोधांग दर्रा काफी बढ़ा हुआ करता था लौल स्पीती और जो कुलू के लोग थे उन्होंने शिप से प्रात्ना की क्यूंकि उन्हें इस दुर्गम दर्रे को पार करना काफी मुश्किल होता था तो हुआ क्या शिप परसंद हुए उन्होंने उनकी बात सभीकार कर ली और रहतांग दर्रे के उपर से एक रास्ता बनाया अपनी टिशूल के बादें से ऐसा किया और रहतांग दर्रा तूट गया और तूटने के बाद पहले जमालू और जो गिफांग का निवास रोहतांग दर्रे में हुआ करता था एक भाई स्पिती की तरफ चला गया और दूसरा कुलू की तरफ आ गया ऐसी मानयाता ऐसी दंदकत्थाएं ऐसी किवदंतिया आपको हिमाचल की हिस्ट्री में देखने को मिलती है आयोब आप ये भी अच्छे से समझ के होंगे ब्यास नदी के असप्रोस में ये बसा हुआ है मलाना एक खट भी है जो ट्रिब्यूट्री है किसकी ब्यास की साथ में मलाना भांग की खेती के लिए काफी परसिद है यही चीज़ें आपको यहां से याद रखनी है आगे चलते हैं सलारी पत्थलेक काफी इंपर्टेंट है कुल्लू का क्या महत्व है देखो पहला तो question आपको यहां से एक यह सिखने के लिए मिल रहा है कि जो सलारी पत्थलेक है सलारी पत्थलेक ये कहां परस देते हैं किस डिस्टिक्ट से इसका सबंद है इसका महत्तब क्या है तो option पढ़ते हैं इसमें गुप्ट साशक, कुमार गुप्ट और सकंद गुप्ट के अभ्यानों का ब्योडन किया है हून अक्रमन कारियों के बिश्वन्स का ब्योडन देता है इसके अनुसार गुप्ट साशक, चंदरगुप्ट ने पहारी शाशकों से सैनिक सहता प्रापत की हर्श वदन के काल में हिमाचल में शांती और सम्रिदी की प्रशाशा की गई है इसका सही अनसर जो है वग है क्या है? इसका सही अनसर गई है इसके अनुसार गुप्ट साशक, चंदरगुप्ट ने पहारी शाशकों से सैनिक सैनिय साइता प्रापत की थी अब यो चंदर गुप्त है यो गुप्त वल्ष का शाषक है यह आपको अच्छे से याद रखना है अगर श्रीगोपत option में ना हो तो चंदर गुप्त को गुप्त वल्ष का संस्थापक भी माना जाता है गुप्त वल्ष को स्वर्ण काल कहा जाता है अपनी कला और संस्किती के लिए स्वर्ण काल और मूर्ती पुजा का जो अरंभ हुआ मंदिर बन्ने का जो अरंभ हुआ वो गुप्त काल से माना जाता है आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे कि यह जो कुश्चन था आपके लिए कैसे इंपोर्टन था आगे नेक्स्ट कुश्चन है कुल्लो के किस राजा ने 780 से 800 इस्वी के बीच कुल्लो को चमबा के नियंतर से मुक्त करवाया कुश्चन काफी इंपोर्टन है कुल्लो का जारेशरपाल है और यह सहिल वर्वन के समय की बात है सहिल वर्वन के समय की बात है कुल्लो के किस राजा ने जो यह डेट दी हुई है इसके बीच कुलू को चम्बा के नियंतर से मुक्त करवाया था तो ओ कौन थे? सहिल, वर्मन जो उसके चम्बा के राजा हुआ कते थे और जारेशिरपाल जो कुलू के साशक थे उन्होंने ऐसा किया तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इतना सा तो आपका फर्ज बनता है कि इस वीडियो को शेर करें, लाइक करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें इससे क्या फाइदा होगा कि जो भी मैं वीडियो अप्लोड करता हूँ उसकी दे वाई दे आपको notification मिलते रहेगी आगे next one question जो है कांगरा से टूट कर बनने वाली पहली रियासत कौन सी थी काफी important है A. जस्वा रियासत B. धमेरी रियासत C. सिभा D. कुटलहर रियासत तो इसमें से कौन सी रियासत थी जो कांगरा से टूट कर बनने वाली पहली रियासत थी तो इसका जो सही अंसर है जस्वा रियासत जस्पाल इसके संस्तापक माने जाते है जस्पाल उसके साथ कुटलहर जो थी कांगडा की सबसे छोटी रियासत थी वर्तमान में जास्वा रियासत जो है उना का पार्ट माना जाता है आपको पता है और एक स्वा नदी भी है जो उना का शोक कहा जाता है जिसको यह आपको अच्छे से याद रखना है कि उना का पुराना नाम सौन भद्रा है सौन भद्रा यहां की प्रमुख नदी स्वान जिसे उना का शौ कहा जाता है और यह मानसुन टाइप की एक जीवर है तो आगे चलते हैं आगे क्या करना है कि जो सिबा रियासत कांगडा की रियासत थी कुटलहर आपको बता चल गया और साथ में धमेरी रियासत भी मैंने बता दी कि जो नूर्पूर हुआ कता था जबर रदी के आजप्रोस में तारागड और साथ में जो नूर्पूर किला है यहां का प्रसित आर्ट इन कल्चर का एक नमूना है इसके साथ यहां एक मातर मंदर है जहां पर राधा और कृष्ण को एक साथ नहीं दिखाया गया है मीरा के साथ श्री कृष्ण को नूर्पूर में एक कृष्ण मंदर है वहां पर मीरा के साथ श्री कृष्ण को दर्शाया गया है नागरी मंदर यहां का प्रसित मंदर है या को अच्छे से याद रखना है आगे next question जो है कुछ important है क्यो important है क्यों important है क्योंख यह भी previous time में जो paper हुए है उसमें पोशे गये है जब बिलास्पूर कहलूर रियासत के राजा खर्कचंद की निसंदान मृत्यू हो गई तो वहां का राजा किसे बनाया गया था काफी इप्वाटेंट है तो ये एक काफी अन्होनी जैसी गटना थी और लोगों ने डिसाइड किया कि आप राजा किसे बनाया जाए तो उनका जो भाई था मिया जंगी उनको राजा बनाया गया था ये आपको अच्छे से याद रखना है आप अच्छे से समझी गए होंगे अब ये जो कुश्चन है इसको पहले द्यान से पढ़िएगा पहले ट्राइ किजिएगा और फिर क्या करेंगे इसको सौलो करने की कोशिच करेंगे भात राज़्टी कॉंग्रेस के लिए सेफटी वालो का सिद्यान किस ने दिया था ये लाला लाजबत रहे थे जिन्होंने ऐसा किया था निमन गटनाओं को सही कालक्रम में व्यास्तित करना है अगस्त पस्ताफ मैं आपको डेट बता दूँगा आप इसको सही किजिएगा अगस्त पस्ताफ 1940 में लाए गया पूना समझोता 1932 में हुआ और 26 सेप्टमबर 1932 की बात है बियार अम्बेदकर और महत्मा गांधी के वीच में ऐसा हुआ था तीसरा गोल में समिरर 1931 में हुआ था अब आप इसकी स्क्वेंस लगा सकते हैं आप आप अच्छे से समझ गे होंगे अब जो पहले क्वेटन छोड़े हुए थे उनके उपर चलते हैं उनके जो सही अंसर है क्या क्या है तो क्वेश्चन जो है कैंदर शाशे प्रदेश लक्षदीप के नियाई ख्शेतर का कारे कौन सा नियाले करता है तो इसका सही अंसर जो है C है केरल हाई कोट आपको अच्छे से क्या याद रखना है यहां से कि सबसे जो इंपोर्टेज चीज है यह यह है कि केरल हाई कोट के आधीन कैंदर शाषित प्रदेश लक्षदीप पड़ता है लक्षदीप का पुराना नाम लक्का दीप हुआ कता था लक्का दीप हुआ कता था लक्का दीप के साथ ही सबसे इंपोर्टेज चीज क्या है कि लक्का दीप के साथ ही इसे कोरल आइसलेन या कोरल दीप भी कहा जाता है कोरल दीप अर्ब सागर में पढ़ता है वह जो प्राइदीप यह भारत है उसके western पार्ट में है यह प्राइदी विय भारत है उसके western पार्ट में ही देखने को मिलता है आखें द्रीब क्या होता है ऐसा टुकडा जो चारो तर पानी से गिरा हो उसे द्रीब कहते है उसे आइलेट कहते है आगे next one question देखिए एक चीज़ याद रखें यहां से area wise सबसे कम area वाली UT है के अंदर शाषित प्रदेशे 32 km2 वर्क इसका area माना जाता है और इसमें total जो दूपों की संख्या है 36 से कितनी है चेती संख्या दूपों की देखने को मिलती है आगे next one रज्यसभा के बारे में कौन सा कथन गल्थ है रज्यसभा एक स्थाई निकाय है जी हां बिलकुल यह ठीक है इससे तीन अप्रेयर 1952 को विदिवत बनाया गया यह ठीक है रज्यसभा के बारा स्थाद से रास्थ्पति द्वारा मनोनित होते है यह ठीक है रज्य सभा के एक तिहाई सदस ये प्रतिवर्ष रिटायर होते हैं गल्थ है ये एक तिहाई तो होते हैं एक तिहाई बिल्कुल होंगे पर प्रतिवर्ष नहीं दो वर्ष इसका करेकाल होता है आप अच्छे से समझगे होंगे अच्छे से समझगे तो आप क्या कर सकते हैं वीडियो को लाइक कर सकते हैं शेर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ में क्या करना है आपको बड़ों का रखना है ध्यान उनका करना है समान चोटों से करना है प्यार और सने परिवल्व सेथ का रखना है ध्यान यह होना चाहिए हमारी जिन्दे का परमकाम धने बाद जैहिन